Hello friends, welcome my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो इंडियन करेंसी है उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे, जैसे कि दो सौ रुपये के नए नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है। इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आज हम उन सभी को देखेंगे, तो इसलिए वीडियो को पूरा देखते रहिए। और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को देख सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पचास रुपये के नए नोट के पिछले हिस्से पर किसकी तस्वीर छापी गई है। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ करेंसी से संबंधित और कुछ क्वेश्चन करंट अफेयर्स के भी हैं, तो अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हम्पी। आपको ध्यान रखना है जो इस समय पर नया नोट आया हुआ है पचास रुपये का, उसके पिछले हिस्से पर हम्पी की तस्वीर छपी है। अब आपको ध्यान रखना है कि हम्पी क्या है। देखिए जो हिस्ट्री में विजयनगर साम्राज्य था तो उसकी राजधानी हुआ करती थी हम्पी। और अगर हम बात करें कि हम्पी वर्तमान में कहाँ पर है तो आपको ध्यान रखना है ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। और देखिए आपको यहाँ से एक पॉइंट और ध्यान रखना है, जो इस समय पर पचास रुपये का नया नोट है इसका आकार यानी कि इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है, आपको ये भी ध्यान रखनी है। अगर हम बात करें इसकी चौड़ाई की तो छियासठ मिलीमीटर इसकी चौड़ाई है। और अगर हम बात करें इसकी लंबाई की तो 135 मिलीमीटर इसकी लंबाई है। तो आपको ध्यान रखना है ये मिलीमीटर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, सौ रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति छपी है। देखिए इससे पहले क्वेश्चन में हम बात कर चुके हैं पचास रुपये के नोट की, तो उस पर हम्पी की तस्वीर है। इस क्वेश्चन में सौ रुपये के नोट पर बताना है किसकी आकृति छपी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रानी की बाब। देखिए आपको ध्यान रखना है जो रानी की बाब है ये गुजरात के पाटन में स्थित है। तो सौ रुपये के नए नोट के पीछे रानी की बाब का चित्र अंकित है, तो आपको ध्यान रखना है। और देखिए अगर हम बात करें इसकी लंबाई चौड़ाई की तो सौ रुपये के नए नोट की जो चौड़ाई है छियासठ मिलीमीटर ही इसकी चौड़ाई है और इसकी जो लंबाई है 142 मिलीमीटर इसकी लंबाई है, तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, भारतीय करेंसी नोट पर कितनी भाषा लिखी होती हैं। देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, कई लोग इसमें कंफ्यूज भी होते हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है जो भारतीय करेंसी नोट होता है इस पर कुल सत्रह भाषाएं लिखी होती हैं। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछा जाए कि भारतीय करेंसी नोट पर पीछे की ओर जो बॉक्स बना होता है आपने देखा होगा इसमें कितनी भाषाएं लिखी होती हैं, तो इसमें जो कुल भाषाएं लिखी होती हैं पंद्रह भाषाएं होती हैं और इंग्लिश और हिंदी को लगाकर पूरे नोट पर सत्रह भाषाएं होती हैं। तो आपको ये सभी ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दो सौ रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति बनी हुई है? देखिए, इससे पहले हम पचास रुपये के नोट और सौ रुपये के नोट की बात कर चुके हैं, तो मैं आपको एक बार से फिर से बता देता हूँ। पचास रुपये के नोट पर हम्पी का चित्र अंकित है और सौ रुपये के नोट पर रानी की बाब स्थित है। अगर हम बात करें दो सौ रुपये के नोट की, तो आपको ध्यान रखना है सांची का स्तूप का चित्र अंकित है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सांची का स्तूप, आपको ध्यान रखना है। और देखिए, दो सौ रुपये के नोट की जो लंबाई चौड़ाई है, इसकी चौड़ाई छियासठ मिलीमीटर इसकी चौड़ाई है। आपको ध्यान रखना है जो सभी नोट है उनकी जो चौड़ाई है लगभग छियासठ मिलीमीटर सभी नोटों की चौड़ाई है और इसकी लंबाई एक सौ छियालीस मिलीमीटर है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पाँच सौ रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति छपी हुई है? देखिए, आप इसका आंसर ऑप्शन देखकर भी लगा सकते हैं, क्योंकि तीन ऑप्शन ऐसे हैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लाल किला। पाँच सौ रुपये के नए नोट के पीछे लाल किले का चित्र अंकित है, आपको ध्यान रखना है। और इसकी जो लंबाई चौड़ाई है पाँच सौ रुपये के नोट की छियासठ मिलीमीटर इसकी चौड़ाई है, मैं आपको बता चुका हूँ लगभग सभी नोटों की चौड़ाई छियासठ मिलीमीटर है और इसकी लंबाई 150 मिलीमीटर है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2000 के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति है? देखिए, आपको बता रहे हैं कि जो 2000 का नोट आया था विमुद्रीकरण के बाद, जो भारत में नोटबंदी की गई थी, तो इसके पीछे किसकी आकृति छपी हुई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मंगलयान। आपको जरूर ध्यान रखना है, मंगलयान छपा हुआ है। देखिए, ये question railway group D exam में पूछा जा चुका है, तो आपको जरूर ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें इसकी लंबाई चौड़ाई की, तो छियासठ मिलीमीटर इसकी चौड़ाई है और इसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है सभी सभी नोटों से, एक सौ छियासठ मिलीमीटर इसकी लंबाई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। तो इसका यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक। यहाँ पर भारतीय है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के द्वारा मुद्रा आपूर्ति नियंत्रित की जाती है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए, ये क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो आपको पता है तो आप इसका आंसर लगा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मुंबई। जो भारत में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय है मुंबई में स्थित, आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें इसकी इसकी स्थापना कब की गई थी, तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ बयानवे में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर। आपको ध्यान रखना है 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और पहली बार चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर दस है, वर्तमान में आरबीआई के नए गवर्नर कौन है? देखिए ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करंट अफेयर्स के माध्यम से बता चुका हूँ, तो आपको पता होगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा शक्तिकांत दास। ये आरबीआई के नए गवर्नर बने हैं वर्तमान में, आपको जरूर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 25। देखिए आपको ध्यान रखना है कि इस समय पर वर्तमान में भारत में जो उच्च न्यायालयों की संख्या है 25 है, तो आपको जरूर ध्यान रखना है। और देखिए जो पच्चीसवां उच्च न्यायालय बना है आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय पच्चीसवां उच्च न्यायालय बना है, आपको ध्यान रखना है। और देखिए 1 जनवरी 2019 से पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का जो उच्च न्यायालय हुआ करता था हैदराबाद हुआ करता था, आपको ध्यान रखना है। और देखिए आंध्र प्रदेश का अलग हो गया है और तेलंगाना का अलग हो गया है। आंध्र प्रदेश का आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय है और तेलंगाना का हैदराबाद उच्च न्यायालय है, आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो आंध्र प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं सी बी प्रवीण कुमार हैं और तेलंगाना के मुख्य न्यायाधीश बी राधाकृष्णन हैं। और देखिए आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, आपको ये सभी बातें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, केंद्रीय सूचना आयोग के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? देखिए काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सुधीर भार्गव। ये नए सूचना आयुक्त बने हैं, आपको जरूर ध्यान रखना है। और देखिए इन्होंने किसका स्थान लिया है, आपको ध्यान रखना है आर के माथुर का इन्होंने स्थान लिया है। और इन्होंने इन्हें जो शपथ दिलाई गई है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा इन्हें शपथ दिलाई गई है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत द्वारा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा 2022। देखिए 2022 में भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा, आपको जरूर ध्यान रखना है। और देखिए अगर हम बात करें 2018 की कि 2018 में कहाँ पर किया गया था, आपको ध्यान रखना है ब्यूनस आयर्स में किया गया था, अर्जेंटीना की राजधानी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, 2019 में गणतंत्र दिवस समारोह में भारत के मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति। आपको ध्यान रखना है 2019 में गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी को जो भारत के मुख्य अतिथि होंगे दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति होंगे, जिनका नाम सिरिल रामफोसा है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में ओपेक की एक बैठक कहाँ संपन्न हुई? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ऑस्ट्रिया। देखिए अभी हाल ही में ऑस्ट्रिया देश में ओपेक की एक बैठक संपन्न हुई है, आपको ध्यान रखना है। देखिए आप सोच रहे होंगे कि ओपेक क्या है, मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए जो ओपेक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ O P E C, OPEC. इसकी जो पूरी फुल फॉर्म होती है organisation of the petroleum exporting countries, आपको ध्यान रखना है। यानी कि पेट्रोलियम निर्यातक देशों का एक संगठन है ओपेक, इसमें पंद्रह देश शामिल हैं इसके इस संगठन में, आपको ध्यान रखना है। और देखिए इसका जो मुख्यालय स्थित है वियना में इसका मुख्यालय स्थित है, आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, हाल ही में सबसे तेज 25 अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट शतक लगाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा विराट कोहली। देखिए, भारत की ओर से अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 25 शतक लगाने वाले खिलाड़ी विराट कोहली बन गए हैं, आपको ध्यान रखना है। और देखिए, अगर हम बात करें भारत की ओर से दूसरे नंबर पर कौन से खिलाड़ी हैं, आपको ध्यान रखना है सचिन तेंदुलकर हैं, जिन्होंने 130 पारियों में 25 शतक लगाए थे और विराट कोहली ने सिर्फ 127 पारी में 25 शतक लगाए हैं, आपको ध्यान रखना है। और देखिए, अगर हम बात करें पूरे विश्व में कि पहले स्थान पर कौन है, तो आपको ध्यान रखना है ऑस्ट्रेलिया के सर ब्रैडमैन थे, जिन्होंने 68 पारियों में 25 शतक लगाए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पशुओं के अधिकार के लिए लड़ने वाले संगठन पेटा इंडिया ने किसे पर्सन ऑफ द ईयर 2018 चुना है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सोनम कपूर। देखिए, आपको ध्यान रखना है, ये एक संगठन है पेटा इंडिया, ये पशुओं के अधिकार के लड़ने के लिए प्रत्येक वर्ष किसी व्यक्ति को चुनता है। तो 2018 में चुना गया है सोनम कपूर को, आपको ध्यान रखना है। और देखिए, अगर हम बात करें 2017 की, तो 2017 में अनुष्का शर्मा को चुना गया था, तो आपको ये सभी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में देश के सबसे लंबे रेल रोड पुल बोगीबील का उद्घाटन किया? देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, असम राज्य में किया गया है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2018 का विषय क्या था? तो देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है प्रत्येक वर्ष 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि 2018 जब राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया गया था तो उसका विषय क्या रखा गया था। तो यहाँ पे इसका सही आंसर ऑप्शन ये हो जाएगा, उपभोक्ता शिकायतों के समयबद्ध निपटान करना, ये 2018 का विषय था, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारत के किस राज्य में देश का पहला संगीत संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा तमिलनाडु। देखिए, तमिलनाडु राज्य में भारत का पहला संगीत संग्रहालय स्थापित किया जाएगा, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना। और दोस्तों साथ ही साथ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हम आपके लिए आगे भी इसी प्रकार के वीडियो ला सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।